बॉलिवुड के दिग्ग जबीनेता अमिता बच्चिन शोशल मीडिया पर हमेसा ही सक्रिय रहने वाली हस्तियों में से एक है वे अक्षर सोशल मीडिया पर अपने विचार, कवीटा, तस्वीरें और वीडियो साजा करते रहते हैं वा फैन से जुड़े रहने के लिए ब्लॉग भी लिखते हैं अमिता बच्चिन एक बार फिर से अपने शोशल मीडिया पोस्ट की वज़ते से चर्चा में हैं अपने नए पोस्ट में अमिता बच्चे ने जिंदगी के कड़वे सच को बताया है बिग बी अक्सा ट्विटर पर अपनी कविताएं और तस्वीरे साजा करते रहते हैं उन्हें अपने आधेकार एक ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट लिखा है जिसमें उन्होंने जिंदगी के संघर्सों के बारे में बड़ी बात बूली है उन्होंने कहा है कि संघर्स के समय आपके पास कोई नहीं होता है अमिता बच्चन ने अपने ट्विट में लिखा जीवन का करवा सच संघर्स के समय कोई नजीक नहीं रहता और सफलता के बाद किसी को आमंतित नहीं करना पड़ता शोशल मीडिया पर डिक बी का यह ट्वीट तेजी से वाइरल हो रहा है उनके फैंस और तमाम शोशल मीडिया यूजर्स ट्वीट को पसंद कर रहे हैं साथ ही अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं अपने इस ट्वीट से पहले अमिता बच्चन ने एक और ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लोगों के जीवन में अहंकार और संसकार के बीच का फर्क बताया था अमिता बच्चन ने अपने ट्वीट में लिखाता अहंकार और संस्कार में फर्क है अहंकार दूसरों को जुका कर खुश होता है संस्कार स्वय जुक कर खुश होता है अपने इस ट्वीट पर भी फैंस ने प्रतिक्रिया दी आपको बता दे कि पिछले महीने अमिता बच्चन और उनके परिवार के सर्दसर बेटे अभिशेक बच्चन बहु एश्वरे राय बच्चन और पोती अराध्या कुरोना वायले से संक्रमित हो गए थे इस बारे में खुद अमिता बच्चन और अभिशेक बच्चन ने शोशल मीडिया पर बताया था इसके बाद इन सभी का मुंबई के नानवटी इस्तित हस्पताल में इलाज गवा हाला कि अब पूरा बच्चन परिवार पूरी तरीके से स्वच्ची थे